Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जूनियर असिस्टेंट का। I hope आपने रिजल्ट देख लिया होगा। जी हाँ, कल शाम को आया है और इसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो अगर आपने junior assistant cum typist का रिजल्ट अभी तक नहीं देखा, I request कि अभी जाके टेलीग्राम चैनल पे मेरे, जिसका सेम नाम है उड़ी पतंग क्लासेस, वहाँ पे जाके देखें और इंश्योर करें कि आपने क्वालिफाई कर लिया हो। और अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है तो अब आपके मन में सबसे बड़ा डाउट आ रहा होगा कि सर typing कौन सी भाषा में होगी, क्या वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगी या कोई एक में होगी। तो गाइज मैं आपसे शेयर करूंगा ऑफिशियल आरटीआई रिप्लाई। जी हाँ, ऑफिशियल जो इग्नू की तरफ से आया है, जिससे आपको एकदम ऑथेंटिकेट हो जाए कि आपकी typing कौन से लैंग्वेज में होगी। और मैं आपसे अभी तक कट ऑफ एनालिसिस भी करूंगा कि जो कमेंट में जो मेरी प्रीवियस दो वीडियोस हैं उसमें जो कैंडिडेट से मैंने रिक्वेस्ट किया था कि अपनी प्लीज़ मार्क्स को शेयर करें कि कितने पे आपने क्वालिफाई कर लिया है, तो वो अभी तक, जी हाँ, टिल this time उन्होंने बताया है, तो मैं वही आपसे शेयर करता हूँ जिससे आपको रफ एनालिसिस हो जाए कि हर एक कैटेगरी में कितनी कट ऑफ गई है। और मैं आपसे बताऊंगा कि typing में कितना टाइम आपको लगेगा अभी एग्ज़ाम आने में। तो चलिए ये सब क्वेश्चन के आंसर आज की वीडियो में शुरू करेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिसमें मैं नेक्स्ट वीडियो ऐसे ही आपके लिए इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूं। अब सबसे पहले आपका क्वेश्चन जो है कि सर typing क्या दोनों लैंग्वेज में होगी, तो गाइज ये आप अपनी स्क्रीन पे देखिए, ये आपको एकदम दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा आपका सवाल जो कि typing कौन से लैंग्वेज में होगा। देखिए इसमें मैंने पूछा था typing in IGNOU recruitment will be in both languages और इन वन लैंग्वेज। तो इसका आंसर इग्नू की तरफ से आया है, skill test will be of either English और हिंदी। अब जो लोग पढ़ सकते हैं और जिन्हें ईदर और और का मतलब पता है तो वो समझ गए होंगे इंग्लिश और हिंदी, वरना अभी भी कई लोग कमेंट बॉक्स में जाके पूछेंगे सर typing English या हिंदी में होनी है। तो गाइज उन लोगों को ध्यान से सुनिए। पहला मैंने इसीलिए ये शेयर किया आपसे कि कोई एक लैंग्वेज अगर आप इंग्लिश चूज़ करेंगे, और ये अभी तक आपका वहाँ पे जाके चूज़ होगा क्योंकि एग्ज़ाम हॉल में, सॉरी, जब आपने फॉर्म भरा था उसमें यस और नो का ही ऑप्शन आया था। ये आपको वहाँ पे जाके आप typing English में देना चाहते हैं या हिंदी में देना चाहते हैं वहाँ पे पूछा जाएगा। तो आप अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज, मतलब दोनों में से कोई एक, बार बार I repeat guys यही बता रहा हूँ जिससे आपके एकदम से क्लियर हो जाए और माइंड में सेट हो जाए कि इंग्लिश आएगी या फिर अगर मैं हिंदी चूज़ करूँगा तो हिंदी आएगी। ठीक है गाइज, होगा क्लियर आपका। नेक्स्ट, अब इसमें मैंने ये पूछा था, इग्नू से पूछा था, I repeat IGNOU से पूछा था, एनटीए से अभी तक नहीं पूछा है। एनटीए से भी मैं आरटीआई फाइल करके आपका ये डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा, जिससे typing से पहले आपका एकदम ब्रॉड मैप या फिर गाइडलाइन सेट हो जाए कि कैसा फॉन्ट आएगा। ये मैंने पूछा था which font will be there in Hindi typing. इसमें लिखा था NTA is handling all activities related to recruitment of junior assistant cum typist, the related information may be obtain from NTA. मतलब क्या है, एनटीए ही कंडक्ट करवाएगी आपका इग्नू का typing test, उसके रिगार्ड में typing test Hindi के फॉन्ट के रिगार्ड में एनटीए ही प्रोवाइड करा सकती है इन्फॉर्मेशन। ठीक है गाइस, ये हो गए आपके क्वेश्चन दोनों typing से रिगार्डिंग जो कि सबसे ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं। अब एक और क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं कि सर कट ऑफ कितनी गई है। कट ऑफ का देखिए, अब कई लोग बोल रहे हैं फीमेल में कैटेगरी में, गाइस फीमेल और मेल का एज सच कोई वो नहीं होता क्राइटेरिया कट ऑफ डिसाइड करने में कि फीमेल की इतनी गई है, मेल की इतनी गई है, as far as IGNOU junior assistant cum typist exam is concern. ठीक है, उसमें एक सिंगल कट ऑफ आई है कैटेगरी वाइज, उसमें कोई आपके जेंडर के बेसिस पे कट ऑफ नहीं आई। तो ये मत ब-, बोलिए कि मेरी फीमेल में इतनी कैटेगरी में इतनी कट ऑफ गई है, नहीं, आप अपनी कैटेगरी को ही बिलोंग करते हैं, वही है ब्राइफ, वही है आपका बाइफर्केशन ट्राइफर्केशन जिसे आप कह सकते हैं, जितना E W S, O B C, S C, S T, O U R, ये सब चीज़ें। ठीक है, तो अब मैं बताऊं अगर आपसे जो कि आप लोग कमेंट के बेसिस पे बता रहे हैं उसके अकॉर्डिंग मैं बताऊं तो देखिए अभी तक जनरलाइज्ड अगर कहा जाए एसटी में 92 का एक कैंडिडेट कह रहा है कि 92 में मेरा सिलेक्शन हो गया है, और एससी में जो लोग कह रहे हैं एससी में मैंने 93 94 पे सुना है, या फिर आप अपने मेरी वीडियो प्रीवियस वीडियो पे जाके देख सकते हैं, उसमें 93 94 वाला कैंडिडेट कह रहा है सर मेरा सिलेक्शन हो चुका है। ठीक है, और सिलेक्शन हो चुका है मतलब क्या है, प्रीलिम्स के लिए उसने क्वालिफाई कर लिया, अब वो typing में बैठेगा। और उसके बाद ओबीसी में मैंने 96 97 वाला कैंडिडेट का कमेंट पढ़ा है जो ये कह रहा है कि 96 टू 97 जो था उसका एज पर आंसर की, जी हाँ एज पर आंसर की है, हो सकता है उनके मार्क्स बढ़े हों क्योंकि नॉर्मलाइजेशन हुआ है नो डाउट, क्योंकि कई कई लोग कह रहे हैं कि सर मेरे इतने मार्क्स थे लेकिन मेरा सिलेक्शन हो गया है, तो इसके अकॉर्डिंग और शिफ्ट्स भी, अ, का, अ, एक दो शिफ्ट शिफ्ट्स भी थी, ये नहीं था कि एक सिंगल शिफ्ट में पेपर हुआ है कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं लोगों को नॉर्मलाइजेशन का भी एडवांटेज मिला है। ईडब्ल्यूएस में मैं अगर बात करूं तो ईडब्ल्यूएस में 98 एक लास्ट कैंडिडेट है जिसने कमेंट में बताया कि सर मेरा ईडब्ल्यूएस था और इतने मार्क्स थे और मेरा सिलेक्शन हो गया है। और उसके बाद यूआर में यूआर में 101 मैंने एक कैंडिडेट का पढ़ा है 101 पे ही, और ये एक एक कैंडिडेट नहीं, ये एवरेज आउट है, मतलब दो तीन कैंडिडेट्स बता दे रहे हैं कि यूआर में मेरा 101 पे सिलेक्शन हुआ। वरना अगर आप मेरे चैनल पे जो प्रीवियस वीडियो उसमें देखेंगे तो एक कैंडिडेट तो बोल रहा है 83 पे सिलेक्शन, वो झूठ है। ऐसी जो एक एक सिंगल कमेंट्स आप देख रहे हैं ना वो मत देखना, आप बस जनरलाइज जो दो तीन का एवरेज आउट करके देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि एसटी का आपका 92 टू 93 है, आपका एससी का 93 के करीब गया है, ओबीसी का 96 पे सिलेक्शन हुआ है, ईडब्ल्यूएस का आपका 98 पे हुआ और यूआर का 101 पे हुआ है। ठीक है गाइस, तो गाइस मैंने हर एक कैटेगरी को आपसे शेयर कर दिया कि कितना कट ऑफ गई है। मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है चेंज हुआ, बट मोस्ट प्रोबेबली ये एज पर कैंडिडेट्स जो वो कमेंट कर रहे हैं उनके अकॉर्डिंग तो इतना ही है। ठीक है, अब उसके बाद एक और क्वेश्चन जो आप पूछ रहे हैं कि सर क्या नॉर्मलाइजेशन हुआ है, तो येस नॉर्मलाइजेशन हुआ है, क्योंकि डिफरेंट शिफ्ट्स में एग्जाम हुआ है तो उसका कहीं ना कहीं एग्जाम पे नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट पड़ा है, मार्क्स पे नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट पड़ा है। अब नेक्स्ट आपका एक ये क्वेश्चन वो लोग पूछ रहे हैं जो typing के लिए क्वालिफाई किए हैं कि सर typing में कितना टाइम लगता है। देखिए गाइस, अगर आपने जेएनयू का दिया हो एग्ज़ाम, या फिर आपने विश्व भारती का एग्ज़ाम दिया हो, या फिर आपने कोई और एग्ज़ाम दिया हो जो एनटीए कंडक्ट करवाती है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का भी था एनटीए का, ठीक है, तो आप ऐसी चीज़ देखेंगे ना typing में जो है क्या ये बहुत अच्छा खासा टाइम लेते हैं। जी हाँ, रिजल्ट तो आ जाता है आपका टाइमली, बट typing के लिए अभी तक मैंने इतना प्रॉम्प्टली एक्शन नहीं देखा। तो आप मिनिमम मान के चलिए एक महीना थर्टी डेज तो कम से कम लगेंगे आपके typing का एग्ज़ाम जब आपका होगा। ठीक है, थर्टी डेज में आपको क्या करना है, आपको typing की तैयारी चालू कर देनी है। जी हाँ, आप ये मत सोचना कि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा typing का मैं तब से typing के लिए तैयारी करना चालू करूँगा। आपको अभी से ही typing के लिए तैयारी चालू कर देनी है। अब वो कैसे तैयारी चालू करनी है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे ये भी शेयर करूंगा कि हर एक कैटेगरी, चाहे वो ईडब्ल्यूएस हो, चाहे वो आपकी एससी हो, चाहे वो एसटी हो, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे वो यूआर हो, हर एक कैटेगरी में कितनी, कितने कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है फॉर their respective post. क्यों? जी हाँ, जैसा कि सब जानते हैं कि 200 वैकेंसीज हैं और 2000 प्लस लोगों का सिलेक्शन हुआ है। तो हर एक कैटेगरी में मैं बताऊंगा कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है और हर एक पोस्ट पे, मतलब हर एक कैटेगरी में कितना कंपटीशन है, जिससे आपको एक रफ एनालिसिस हो जाए और आप अच्छे से अपनी typing की तैयारी और सिंसियरली करें इस सिलेक्शन को पाने के लिए। ठीक है गाइस, तब तक के लिए आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इन दोनों वीडियोस की नोटिफिकेशन, चाहे वो आपका typing में कैसे तैयारी करे और चाहे आपका हर एक कैटेगरी में कितना लोगों ने क्वालिफाई किया है, इस दोनों वीडियोस की नोटिफिकेशन देखने के लिए। ठीक है गाइस, ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो do like, share and subscribe. Thank you for watching.